नमस्ते, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल maji ki rasoi में। आज बनाएँगे बहुत ही हेल्दी एंड न्यूट्रिशियस ड्रिंक्स। इसको आप गर्मी में भी पी सकते हैं और सर्दी में भी पी सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। बनाएँगे हम लोग badam shake. उसके लिए हमने छः आठ बादाम रात में पानी में भिगो के रखा था पूरी रात के लिए, और अभी उसको हम पहले छील लेंगे। ये badam shake बहुत ही न्यूट्रिशियस होता है। दूध और बादाम से बनाएँगे। दूध में भी प्रोटीन होता है, बादाम में भी प्रोटीन होता है। इस तरह से बहुत ही फ़ायदेमंद हो जाता है। बढ़ते हुए बच्चों को तो बहुत ही हेल्दी रखेगा। तो सबसे पहले बादाम को हम मिक्सी में पीस लेंगे, इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। इसको डाल दिया है, इसमें थोड़ा सा दूध डाल देंगे और थोड़ा सा शक्कर डाल देंगे और इसको मिक्सी में पीस लेंगे। ये देखिए हमने पीस लिया है। इसको थोड़ा दरदरा ही रहने दिया है ताकि बीच-बीच में इसके टुकड़े आएंगे मुंह में तो अच्छा लगेगा। अब एक गिलास बनाने के लिए हमने एक गिलास भर के दूध ले लिया है। इसको उबालेंगे और थोड़ा सा थिक करें, थोड़ा सा ज़्यादा उबलने देंगे ताकि इसमें थोड़ा सा टेस्ट आ जाए। ये दूध को 10-15 मिनट उबालेंगे और इसको बीच-बीच में चलाते रहेंगे। badam shake के लिए आप फुल क्रीम वाला दूध लेंगे तो ज़्यादा टेस्ट आएगा, ताकि क्रीमी क्रीमी थोड़ा लगे। दूध और बादाम दोनों में बहुत पोषक तत्व होते हैं, एकदम भरपूर होता है। तो इससे हमारी इम्यूनिटी भी बढ़ती है और ये हमारे हड्डियों को भी मजबूत करता है। दूध को थोड़ा सा थिक करने के लिए हम वन फोर्थ चम्मच कस्टर्ड पाउडर लेंगे, उसको नॉर्मल दूध में घोल के रख लेंगे, बाद में इसमें मिला देंगे। ये हमारा दूध उबल रहा है, इसमें हम थोड़ा केसर डाल देंगे। केसर से इसमें थोड़ा अच्छा कलर आ जाएगा और टेस्ट भी अच्छा आ जाएगा, खुशबू भी आ जाएगी। अब हमने जो बादाम पीस के रखा था वो भी डाल देंगे ताकि वो अच्छी तरह पक जाए दूध में। इसको और उबलने देंगे पाँच से सात मिनट, इसको चलाते रहेंगे।
अब इसमें काजू बादाम को काट के छोटे छोटे टुकड़ों में इसमें डाल देंगे, ताकि जब पीते समय उसका टुकड़ा आए तो अच्छा लगे। अब इसमें धीरे धीरे करते हुए ये कस्टर्ड पाउडर का घोल डाल देंगे। इससे दूध हल्का सा थिक हो जाएगा और टेस्ट भी अच्छा सा आ जाएगा। केसर, बादाम सब मिलके बहुत ही हेल्दी एंड स्वादिष्ट ये badam shake बनेगा। ये देखिए हल्का सा गाढ़ा हो गया है। हमारा badam shake लगभग तैयार है। तो इसी तरह की रेसिपी देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर भी कीजिए। अब हमने गैस बंद कर दिया है और इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी हमारा badam shake बन के तैयार है। अब ये थोड़ा सा ठंडा होगा तो इसको फ्रीज में रख देंगे, क्योंकि अभी गर्मी का दिन है तो थोड़ा ठंडा करके पियेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो आप भी अपने घर में ज़रूर बनाइए, पिलाइए। ये हमारा badam shake ठंडा हो गया है, मैंने फ्रिज से भी निकाला है और इसको हम ग्लास में सर्व करेंगे। कितना मलाईदार बना है, बहुत ही टेस्टी। अब इसके ऊपर से हल्का सा कटा हुआ बादाम और काजू डाल दीजिए और सर्व कीजिए। कोई भी मेहमान आते हैं तो पहले से बना के फ्रिज में रख दीजिए, आते हैं तो एकदम ठंडे ठंडे इसको सर्व कर सकते हैं। Thank you for watching.